तो बच्चों गुड इवनिंग, होप सभी ठीक हो गए। बच्चों आज एक अपडेट है, ठीक है, एग्ज़ाम फॉर्म को लेके आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं, ठीक है। हर जितने भी स्टूडेंट है कोई ना कोई कुछ ना कुछ गलतियां कर ही दे रहा है, ठीक है। तो उसका क्या सोल्यूशन है, क्या अभी तक विश्वविद्यालय से क्या क्या जानकारियाँ मांगी जा रही हैं और किस तरीके से एग्ज़ाम फॉर्म कैसे सही होगा, ये भी बताएंगे बच्चों। और एक अपडेट यूपी स्कॉलरशिप को लेके है वो भी कंफर्म कर देंगे और एट लास्ट बताएंगे कि अब इतना देरी हो रहा है सेमेस्टर एग्ज़ाम डेट को लेके, तो अभी lucknow university कह रही है कि एग्ज़ाम फॉर्म के ही प्रोसेस में इतना टाइम लग रहा है, तो बताएंगे कि एग्ज़ाम फिर, फिर दिल्ली से होगा, मतलब अभी भी कुछ डिले होने के चांसेस हैं बच्चों, ठीक है। लेकिन आप लोग डिले होने से परेशान ना होइए। सबसे पहले बात कर लेते हैं आपके एग्ज़ाम फॉर्म पे। लगभग हर दिन मैं मुश्किलों से बता रहा हूँ कि डेली कम से कम दो से तीन सौ स्टूडेंट ऐसे हैं ना, इतने ज़्यादा कॉल्स आ जाते हैं हर दिन कि खुद से परेशान हो जाना पड़ता है कि एग्ज़ाम फॉर्म में ऐसा क्या है। कई स्टूडेंट ये कह रहे हैं कि भैया को करिकुलर में हमने सब्जेक्ट ना चूज़ करके सीसी कर दिया है। उसके बाद से कई स्टूडेंट के ये, ये क्वेरी रह रहा है कि भैया क्या करेक्शन कर सकते हैं, हमने मार्क्स गलत कर दिया है। और कई स्टूडेंट इस तरीके के सवाल पूछ रहे हैं कि जैसे मान लीजिए हमने विथआउट रोल नंबर फॉर्म भरा है तो क्या उससे कोई दिक्कत होगी, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को मैं बता दे रहा हूँ। सबसे पहले स्टूडेंट अभी तक जहाँ हम लोगों ने बात की है तो हमने यही बात की है कि करेक्शन का एक मौका दिया जाए आप सभी को, क्योंकि एग्ज़ाम पोर्टल नया था और उस समय सभी चीज़ें अपडेट हो रही थी, लेकिन आपने जल्दीबाजी में सारे फॉर्म अपडेट कर दिया। और कई सब्जेक्ट तो ऐसे हैं जिनमें सब्जेक्ट के ऑप्शन नहीं आ रहे। जिन बच्चों में अभी तक जिनमें सब्जेक्ट के ऑप्शन नहीं आ रहे हैं वो लोग एग्ज़ाम फॉर्म अभी ना भरें, ठीक है, अभी ना भरें, ठीक है। इसके लिए आप हमें बताइए, मेल के जरिए हमें बताइए, हम आपके मेल को फॉरवर्ड कर देंगे help at the rate L U update dot com पे कि आपका सब्जेक्ट नहीं आ रहा है, कृपया करके हमारी मदद करिए, तो हम उस मेल को फॉरवर्ड कर देंगे, ठीक है। और उससे हम विश्वविद्यालय में जाके पता करके फिर आएंगे, फिर आपको बता देंगे। तो जिनके में सब्जेक्ट पूरा नहीं आ रहा है वो फॉर्म ना भरे। को करिकुलर में भैया हम सी सी टू डाल दिए हैं, मतलब को करिकुलम टू डाल दिए हैं, को करिकुलम वन डाल दिए हैं, सब्जेक्ट का चुनाव नहीं किए क्योंकि उस समय सब्जेक्ट का ऑप्शन नहीं आ रहा। तो इसके लिए विश्वविद्यालय ने हमसे मतलब हम लोग कांटेक्ट करने की कोशिश की है, लेकिन सैटरडे और संडे था बच्चों, तो उसमें विश्वविद्यालय बंद रहा। तो इसमें हमें अभी कोई भी जानकारी मतलब कंफर्म नहीं हो पाई है। करेक्शन के लिए हम ऑप्शन की बात कर रहे हैं, तो करेक्शन या ईमेल के माध्यम से करेक्शन कराने का मौका दे दिया जाए, और, और एक मौका आपको ऑफलाइन आके आप ही अपने फॉर्म करेक्शन करा लें, क्योंकि को करिकुलर में बच्चे जब तक आप सब्जेक्ट नहीं फिल करोगे तब तक आपको कैसे पता चलेगा कि आपका परीक्षा कब तक होगा। और यूपी स्कॉलरशिप को लेके एक अपडेट आई है, lucknow university ने ये कहा है, बच्चे एक बार ध्यान से फिर बता दे रहा हूँ, lucknow university ने यूपी स्कॉलरशिप को लेके ये कहा है कि जिन लोगों के हाई स्कूल के रोल नंबर का है, इनरोलमेंट नंबर का इशू है और डुप्लीकेट इनकम सर्टिफिकेट का इशू है, ठीक है, और ये क्या मार्क मिसमैच का इशू है, उन बच्चों को क्या करना है। तो सबसे पहले उन बच्चों को lucknow university ने कहा 27 तारीख से पहले एक लिखा लिखा है बच्चों एप्लीकेशन, प्रीवियस वीडियो में हमने दिखाया था, यूपी स्कॉलरशिप वाली वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भेज दूंगा, ठीक है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो वहाँ से क्या करना है आपको, एक सीधा एप्लीकेशन लिखना है बच्चों, करंट स्टेटस की फ़ोटो कॉपी, मतलब स्टेटस जो आया उसको लगाना है, और एप्लीकेशन स्टेटस, उसके बाद से आपको 3 पेज का अपना फॉर्म, अगर हाई स्कूल का रोल नंबर का इशू है तो हाई स्कूल की मार्कशीट, इनरोलमेंट नंबर का इशू है तो सेकंड सेमेस्टर, फोर्थ सेमेस्टर या सिक्स सेमेस्टर का मार्कशीट। उसके बाद से अगर मान लो आप फोर्थ सेमेस्टर में फिर भी इनरोलमेंट नंबर का इशू आया तो उसके लिए आपको फीस रिसिप्ट लगानी है, ठीक है। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, lucknow university में 27 जनवरी से पहले आप अगर फॉर्म जमा कर देंगे बच्चों तो आपका करेक्शन हो जाएगा, नहीं जमा करेंगे तो स्कॉलरशिप आनी मुश्किल हो जाएगी बच्चों, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि एग्जाम फॉर्म को ले, Exam Date को लेके, Semester exam Date को लेके आप सभी में से बहुत ज़्यादा बच्चे परेशान हैं कि भैया कब तक होगा। तो अभी lucknow university ये कह रही है और अफिलिएटेड कॉलेज वाले भी मतलब नोटिस भेज के ये कह रहे हैं कि हमारे बच्चे अभी तक एग्जाम फॉर्म ही नहीं भर पा रहे हैं क्योंकि पोर्टल सही से चल नहीं रहा है या बच्चे कुछ ना कुछ गलत फॉर्म भर रहे हैं। तो इसीलिए क्या किया गया, एलएलबी के जो एग्ज़ाम होने वाले थे सेकेंड वीक ऑफ फेब में, तो उन्होंने क्या किया, डेट को बढ़ा दिया है। मतलब एलएलबी के जो एग्ज़ाम फॉर्म के जो डेट हैं उन्होंने 27 तारीख तक बढ़ा दिया और 1 तारीख तक इसको बढ़ा दिया। तो इसके हिसाब से देखा जाए बच्चों तो अब आपका जो एग्ज़ाम होगा वो 15 फरवरी के बाद ही से जाने की उम्मीद है। 15 फरवरी के पहले lucknow university कोई भी एग्ज़ाम नहीं करा सकती बच्चों, ठीक है। तो बच्चों ये पूरी जानकारी हमने आपको दे दिया है। और बाकी सेमेस्टर एग्जाम की पढ़ाई BA वाले, बीए एलएलबी वाले, ठीक है, BSc वाले, बीकॉम वाले, ठीक है, बीए, बीए एलएलबी, BSc और बीकॉम। बीए में हमें फर्स्ट, फर्स्ट सेमेस्टर के लगभग 10 सब्जेक्ट के नोट्स हमारे मोबाइल ऐप LU Update पे अवेलेबल है। बीए एलएलबी के भी नोट्स अवेलेबल हैं सेमेस्टर फर्स्ट के, BSc फर्स्ट सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर के नोट्स हैं अवेलेबल। बीकॉम में बीकॉम ऑनर्स और बीकॉम के फर्स्ट थर्ड फिफ्थ के नोट्स अवेलेबल हैं पूरे हमारे मोबाइल ऐप पे। तो मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद बस क्लासरूम वाले बटन पे क्लिक कर दीजिएगा बच्चों, वहाँ से कोर्स बाई करके पढ़ाई करना शुरू करिए, क्योंकि हमने एग्जाम बूस्टर को ऐसे तैयार किया है कि वहाँ से आपके 100% क्वेश्चन, मतलब जिस तरीके से यूनिवर्सिटी पूछती है उसी तरीके से हमने क्वेश्चन डिजाइन करके वहाँ पे डाला हुआ है एग्जाम बूस्टर में। तो ये एग्जाम बूस्टर जो होगा जब आप कोर्स परचेस करेंगे बच्चों वहीं पे मिल जाएगा बच्चों। तो होप ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। और हाँ, जाते जाते आपको बता दे रहा हूँ, हमारे चैनल पे 25,000 सब्सक्राइबर की संख्या, मतलब 25,000 लोगों की संख्या पूरी होने वाली है। तो आप लोग थोड़ा इस वीडियो को शेयर करिएगा ताकि 25,000 अगला वीडियो जब मैं बनाऊँ तो आपको कम से कम ये कह पाऊँ कि ठीक है हमारे 25,000 सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं। तो thank you so much student for watching this video.